महाराष्ट्र विधानसभा_चुनाव 2024 की सबसे पहले opinion poll प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक और शेयर कर दें। दोस्तों, महाराष्ट्र में किसकी सरकार बनेगी, कौन बन सकता है मुख्यमंत्री, सबसे बड़ा opinion poll सामने आ चुका है। भाजपा की रातों की नींद उड़ी। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, लास्ट तक आप वीडियो को पूरा।
सीटों की बात करें तो यहाँ पर तीनों सीटों पर इंडिया को बड़ा का अनुमान है या नहीं। वृष पार्टी और sharad pawar की एनसीपी और uddhav_thackeray वाली shivsena ने यहाँ पर महा_विकास_अघाडी जो वासी में तरीके से क्लीन स्वीप करता हुआ नजर आ रहा है। वहीं आगे बात करते हैं अमरावती की। अमरावती के अंतर्गत विधानसभा की सीटें आती हैं। दो सीटों पर एनडीए गठजोड़ को बढ़ते गठजोड़ की बढ़त का अनुमान है तो वहीं इंडिया ने कुछ सीटों की बढ़त मिलती नजर आ रही है। अमरावती में अगर देखें तो कहीं न कहीं यहाँ पर इंडिया रिलायंस को अच्छी खासी बढ़त का अनुमान है। वहीं वादा की चार विधानसभा सीटों की बात करें तो एनडीए को एक सीट की बढ़त का अनुमान है। इसके अलावा इंडिया अलायंस की टीम की बढ़त मिलती भी नजर आ रही है। वहीं आगे बात करती है नागपुर की। नागपुर नागपुर के अंतर्गत के बारह किसी इन बारह सीटों में से गठजोड़ को पाँच सीटों की बढ़त का अनुमान है तो वहीं इंडिया लेंस को सात सीटों बढ़ाने की भी नजर आ रही। एयर इंडिया हो गई भी एनडीए पर नागपुर में भी इस बार भारी भरकम नजर आ रहा। भंडारा की गई तीन विधानसभा सीटों की बातें, तीनों सीटों पर कहीं न कहीं इंडिया लेंस को कर है तरीके से इंडिया ने भंडारा में रीसेट करता हुआ नजर आ रहा है। वहीं इसके अलावा आगे बात करते हैं या कि भूरिया के अंतर्गत चार विधानसभा की सीटें आती हैं। इन चारों सीटों पर अगर भी की टीम इंडिया ने श्री महा_विकास_अघाडी काफी अच्छी खासी टक्कर और सभी सीटों पर लेटा हुआ नजर आ रहा। गढ़चिरौली की हड्डी मिला विधानसभा सीटों की बात करें तो एनडीए को एक सीट की बढ़कर माने तो वहीं इंडिया को दो फीसदी की बढ़त मिलती है नजर आ रहे हैं। कुल मिलाकर अगर यहाँ पर देखें तो गुड़िया में और गढ़चिरौली में तरीके से महा_विकास_अघाडी एमवीए पर अच्छी खासी बढ़त भारी बढ़ता हुआ यहाँ पर नजर आया। इसके अलावा आगे बात करते हैं नादिर की। नादिर के अंतर्गत कुल नौ विधानसभा की सीटें आती हैं। नौ सीटों में से गठजोड़ को दो सीटों की बात का अनुमान है तो वहीं इंडिया को सात सीटों की बढ़त बनती नजर आ रही है। तो यहाँ पर नादिर की मौसी तो नदी अच्छी खासी बढ़त बड़ा कमाल है। वहीं अगर हिंगोली की तीन विधानसभा सीटों की बात करें तो तीनों सीटों पर यहाँ पर bhartiya_janta_party का इंडिविजुअल तरीके से करता हुआ नजर आ रहे हिंदी अलायंस अन्य पार्टियां कहीं न कहीं हिंगोली में इस बार भी चलती हुई नजर आ रहे। यही इसके अलावा आगे बात करते हैं चंद्रपुर की। चंद्रपुर में विधानसभा की सीटें हैं। इन छह सीटों में से दें कि एनडीए को दो सीटों की बढ़त का अनुमान है तो वहीं इंडिया को चार सीटों की बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है।
यवतमाल की अगर सात विधानसभा सीटों की बातें एनडीए को तीन सीटों की बढ़त का अनुमान है तो वहीं इंडियन एयरलाइंस की निर्मात्री महा_विकास अघाड़ी से चार सीटों की बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। तो कुल मिलाकर यवतमाल में भी मुकाबला काफी दिलचस्प पार्टी की टक्कर का bjp के एनडीए और इंडिया के बीजों में होता हुआ नजर आ रहा है। इसके अलावा आगे बात का है और औरंगाबाद की औरंगाबाद में कुल नौ विधानसभा की सीटें नौ सीटों में से देखें एनडीए को चार सीटों की बढ़त का अनुमान है तो वहीं लिए लाइफ को तीन सीटों की देती हुई नजर आ रही अन्य पार्टियों की बात है। इसमें असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी आईएमआईएम दरबार में दो सीटों की बड़ा टूर्नामेंट का मिलती नजर आ रही है। आगे बात करते हैं परवाह की परवाह में कुल चार विधानसभा की सीटें हैं। इन चार सीटों में से यदि गठजोड़ को एक सीट की बढ़त का अनुमान है तो वहीं इंडिया को तीन सीटों की बढ़त मिलती हुई नजर आ रही। यह बात किसी पार्टी के खाते में कोई भी से जाने का मन है। इसके अलावा आगे बात करते हैं मैं जलना की जलना में कुल पाँच विधानसभा की सीटें हैं। इन पाँच सीटों में से नदी के एनडीए को एक सीट की बढ़त का अनुमान है तो वहीं इंडियन एयरलाइंस को की बात करें तो चार सीटों की बढ़त मिलती नजर आ रही है। और इसके अलावा आगे बात करते हैं पालघर की पालघर में कोई छह विधानसभा की सीटें हैं। इन छह सीटों में से एनडीए को चार सीटें की बढ़त का अनुमान है तो वहीं इंडिया को दो सीटों की बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं इसके अलावा आगे बात करते हैं नासिक नासिक में पंद्रह विधानसभा की सीटें हैं। इन पंद्रह सीटों में से एनडीए को पाँच सीटों की बढ़त का अनुमान है तो वहीं इंडिया अलायंस को नौ सीटों की बढ़त कहीं न कहीं पंद्रह सीटों में से मिलती भी नजर आ है तो नासिक में भी कहीं न कहीं इंडिया bjp के एनडी पर भारी पड़ता नजर आ रहा था। इनकी अगर 18 विधानसभा सीटों की बात करें तो एनडीए को 10 सीटों की बढ़त का अनुमान है तो वहीं इंडिया लाइफ को सात सीटों की बढ़ती हुई नजर आ रही है। अन्य को भी यहाँ पर एक की माने तो कुल मिलाकर महाराष्ट्र की 288 विधानसभा सीटों में से एक सौ इक्यावन सीटों का ओपिनियन पोल सर्वे यानी अनुमानित आपके सामने कर करा चुके हैं, जिसमें से bjp की एनडीए को यहाँ पर अगर भी की अट्ठावन सीटों की बढ़त का अनुमान है। दूसरी ओर इंडिया सबसे आगे अठासी सीटों की जो कहीं न की बढ़त बनाता हुआ नजर आ रहा होगा कि अनुपात लगभग पाँच सीटों की बढ़त बनाती हुई नजर आ रही है, तो कुल मिलाकर एनडीए में हूं। गठबंधन इंडिया के मुकाबले।